आगे आपका दोस्त मनोजारा आप देख रहें आट वपैसा दोस्तो आज हम बात करेंगे तीन बज़े वाली केंडल पर हमें कैसे ट्रेड करना है ठीक है निप्टी में या बैंक निप्टी में कैसे तीन बज़े हमें ट्रेड करना है तो क्या करना है दोस्तो तीन बज़े से पहले 5 मिनट हमें alert हो जाना है यानि 2 बच के 55 मिनट पर हमें candle देखना है कौन सा candle बन रहा है देखिए यहाँ पर एक candle बना हुआ है यहाँ पर time देख सकते हैं नीचे 14 बच के 55 मिनट ठीक है यानि 2 बच के 55 मिनट यह time है अब हमें क्या करना है इसका high और इसका low mark कर लेना है तीक है mark करने के बाद जिधर break करेगा उधर का हमें trade लेना है देखिए ये छोटा सा एक candle बना हुआ है इसके नीचे जैसे market गया एक बहुत बड़ा fall आ गया दोस्तों देखिए कितना बड़ा गिरा out आ गया है इसी तरस हमें trade लेना है उपर अगर break करता है तो उपर की side हमें लेना था और नीचे की side break किया तो नीचे की side लेना था अब यहाँ पर हम देख सकते हैं ये bank nifty का मैंने chart लगा रखा है पांच मिनुट का candle इस candle के break पे आप trade लिए हो तो कितना profit हो जाता है देखिए इसका मैं एक strike price लगाया हूँ यहाँ पर 44,400 ठीक है यहाँ पर देख सकते हैं ये वाली candle है 14 बच के 55 मिनट है यानि 2 बच के 55 मिनट है दोस्तों ये red वाली candle 2 बच के 55 मिनट वाली है ठीक है और ये green candle 3 बच वाली है ठीक है अगर इस candle पर किसी ने trade लिया होगा breakout होने के बाद तो देखिए कितना बड़ा move आया है यहाँ पर price कितना चल रहा है 135,36 चल रहा है मान लिजी किसी को 40 पर मिला होता ठीक है 40 के बाद कहा price गया है दोस्तों 10 मिनट के अंदर में 10 मिनट के अंदर में high लगाया 326 का ठीक है कितना बड़ा move कर दिया 326 का यह हुआ और यह 140 का कितना बड़ा move हो गया 200 के आसपास हो गया दोस्तों यानि 200 point मिल सकते हैं बहुत ही असानी से ठीक है 3 बज़ेली candle पर जो लोग trade करते हैं उनको पता है 3 बज़ेली candle पर बहुत बड़ा move आ जाता है दोस्तों पूरे हप्ते का profit एकी दिन में मिल जाता है इसलिए 3 बज़ेली कभी भी trade छोड़ना नहीं चाहिए हमें नजर बना के रखना चाहिए 2 बच के 5-5 नमट पर कैसा candle बन रहा है जिदर break करेगा उदर हमें trade लेना है ठीक है दोस्तों कभी भी हमें 3 बज़े वाली candle पर trade मिस नहीं करना है कई बार इतना बड़ा profit हो जाता है कि आप सोच नहीं सकते पूरे हप्ते का एक दिन में profit आ जाता है तो इसी तरह से trade लेना है यही strategy है दोस्तों ठीक है तो दोस्तों उमिद करता हूँ वीडियो अच्छे लगी हो अच्छे लगी हो तो लाइक से रिज़रू करना मिलते हैं अगले वीडियो में जाएं दोस्तों